तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का match नंबर 43 है ना, इस match में लखनऊ सुपर जायंट्स के सामने होगा कौन सी टीम, कौन सी टीम? Royal Challengers Bangalore. ये वही Royal Challengers Bangalore है जो अपने घर में लखनऊ सुपर जायंट्स से match हार गया था। यानी लखनऊ सुपर जायंट्स ने क्या किया था, आरसीबी के घर में गया था और इनको घर में पीट पाट के आ गया था। ये ये बेचारे कुछ कर वर ना पाए। तो दोस्तों क्या लखनऊ सुपर जायंट्स अपने घर में फिर से मैदान फतेह करेगा और आरसीबी से बोलेगा भैया तुमसे ना हो पाएगा, हमसे match वैच जीतना, या दोस्तों Royal Challengers Bangalore बोलेगा भाई साहब इस बारी ना हम तुम्हारे घर में तुम्हें पटक के जाएंगे, पिछली हार का बदला लेंगे, हिसाब करेंगे बराबर, match तो हम ही जीतेंगे। तो आप भी तो जानना चाहते होंगे ना ये जो match होगा कौन सी टीम करेगी अपने नाम। तो बस आपको पूरी वीडियो देख लेनी है, आपको सारी चीजें पता चल जाएगी। इसके अलावा आप मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि मेरे Telegram पर आईपीएल के सभी मैचों की बिल्कुल जबरदस्त वाली prediction मिल रही है। जिन लोगों ने ज्वाइन किया मेरा Telegram वो तो बहुत ही फायदे में। भाई लोग आप पीछे क्यों, आपको फायदे में नहीं रहना, रहना है ना तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से मेरा चैनल ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। भाई लोग अगर हम इन दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो इससे पहले तीन match खेले गए, तीन match में से दो match जीता Royal Challengers Bangalore, एक match जीता लखनऊ सुपर जायंट्स। पिछले सीजन आईपीएल 2022 में इनके बीच में दो match खेला गया था, दोनों ही match Royal Challengers Bangalore ने लखनऊ सुपर जायंट्स को पीट दिया था। लेकिन इस सीजन आईपीएल 2023 में जो एक match इनके बीच में खेला गया उस match को लखनऊ सुपर जायंट्स ने हारा, मतलब पिछले सीजन का बदला लिया। आज के match में क्या होगा चलो एनालिसिस करते हैं फिर जानते हैं। अगर हम इस match की बात करें तो एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ में खेला जाएगा। इससे पहले यहाँ पे चार match खेले गए, जिसमें से दो match में क्या हुआ टारगेट डिफेंड और दो ही match में क्या हुआ टारगेट चेज। मतलब लखनऊ के मैदान पर जो अभी मैचेज हो रहे हैं उसमें चेज और डिफेंड की जो कहानी है भैया ना वो तो बिल्कुल बराबरी की चल रही है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 157, एक सौ सत्तावन रन। टारगेट चेज की बात करें 153, एक सौ तिरपन के नीचे स्कोर बनेगा। दस match में से आठ match में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 169, एक सौ उनहत्तर प्लस स्कोर बनेगा तो दस match में से आठ match में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 153 से 169 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग जो match होते हैं ना यहाँ पे ज़्यादातर लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है वो ड्राई एंड हार्ड है। जब तक बॉल नया होता है ना, बॉल पे शाइनिंग होती है ना, वो बैट पे अच्छे से आता है, मतलब पावर प्ले में थोड़ा सा रन बनता है, लेकिन जैसे जैसे match आगे बढ़ता है पिच यूज हो जाता है, बॉल पुरानी हो जाती है, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना, जो, जो उनकी बॉल होती है ना बैट पे काफ़ी ज़्यादा रुक कर आती है। इसके अलावा एक्स्ट्रा घुमाव भी मिलता है और कभी बॉल नीचे ऊपर भी रहता है। मतलब जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको यहाँ के पिच से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है वो स्लो कंडीशन, इसलिए यहाँ पे जो match होता है ना थोड़ा सा लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग होता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 70 मीटर से 80 मीटर की बाउंड्री, तो मतलब ठीक ठाक बाउंड्री है, तो इतनी आसानी से चौके छक्के नहीं लगते, क्योंकि यहाँ की जो कंडीशन है ना वो स्लो भी है। तो अगर हम आज के match में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो आपको 43 से 48 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो आपको 150 से 165 के बीच में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो लखनऊ ने चार match खेला, दो match जीता, दो match हार गए, यानी लखनऊ अपने घर में एक match जीतता है तो एक match हार जाता है। वहीं दोस्तों Royal Challengers Bangalore की बात करें तो पहली बार यहाँ पे match खेलेगा, तो देखते हैं जब पहली बार खेलेगा तो क्या कर पाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Lucknow Super Giants की। अगर हम इनकी बात करें जो बल्लेबाजी है ना वो थोड़ा सा आधी अधूरी कहानी सी नजर आ रही है, क्योंकि जो फॉरेन बल्लेबाज है जैसे कि काइल मेयर्स, मार्कस स्टोनिस और निकोलस पूरन, ये तीनों तो बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे केएल राहुल की बात करें तो बहुत अच्छे तरीके से इनका अभी तक बल्ला ना चला। दीपक हुडा की बात करें तो मतलब आधे से ज़्यादा आईपीएल खत्म हो गया, दीपक अभी एक भी match में ना चला भाई साहब, सभी मैचों में फ्लॉप। आयुष बदोनी की बात करें तो हाँ ये थोड़ा ठीक ठाक कर रहे हैं, लेकिन बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं कह सकते। तो मतलब जो बल्लेबाजी लाइनअप है Lucknow Super Giants की वो आधी अधूरी कहानी है, क्योंकि जो फॉरेनर बल्लेबाज है वो बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे इंडिया के बल्लेबाज है ये अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पा रहे। गेंदबाजी की बात करें तो इनकी गेंदबाजी हम कह सकते हैं कि शानदार है, क्योंकि नवीनुल हक बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं। जब इनकी जगह पे मार्कवुड, मतलब मार्कवुड नवीनुल हक जो भी खेलता है दोनों बढ़िया गेंदबाजी करके जाता है। आवेश खान भी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। पिछले match में जिस तरह से यश ठाकुर, क्योंकि दो तेज गेंदबाज तो बढ़िया गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन लेकिन जो तीसरा तेज गेंदबाज था ना उतनी बढ़िया गेंदबाजी नहीं कर पा रहा था। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यश ठाकुर ने पिछले match में जिस तरह से गेंदबाजी करे, के राहुल बोलेंगे चलो भैया माशाल्लाह तीसरा गेंदबाज भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहा है। क्योंकि जो उसके बाद रवि बिश्नोई है ना, लगातार सभी मैचों में विकेट चटका रहे हैं। कृणाल पांड्या को जब जब हाथ में बॉल होती है बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, लखनऊ के मैदान पर तो और अच्छी गेंदबाजी करते हैं। और अमित मिश्रा भी जब जब खेलते हैं बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे लखनऊ की गेंदबाजी की बात करें तो ये कमाल की दिख रही है, बढ़िया चल रही है, लेकिन बल्लेबाजी थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है। जो इंडियन लोकल बल्लेबाज है, फॉरनर बल्लेबाज भी तो बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। दोस्तों अगर हम यहाँ पे Royal Challengers Bangalore की बात करें तो जो केजीएफ केजीएफ ही बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। Kohli, Glenn Maxwell and Faf du Plessis, ये तीनों को, इन तीनों के अलावा पिछले match में महिपाल लोमरोड को थोड़ा सा थोड़ा ही बढ़िया बल्लेबाजी देखी थी, लेकिन इतने से तो कुछ तो होने वाला नहीं। डीके की बात करें तो डीके बॉस डीके बॉस इस बार बनी नहीं पा रहे, सभी मैचों में फ्लॉप है। शहबाज अहमद को भी बहुत मौके मिले, लेकिन शहबाज अहमद भी कुछ कर वर ना पा रहे हैं। तो मतलब KGF, Kohli, Glenn Maxwell and Faf du Plessis को छोड़कर इनकी भी बल्लेबाजी बिल्कुल फ्लॉप है। तो इनकी भी बल्लेबाजी हम कह सकते हैं कि आधी अधूरी कहानी सी। गेंदबाजी की बात करें तो इनकी गेंदबाजी भी मुझे सही नजर आ रही है, क्योंकि मोहम्मद सिराज इस बार बहुत अच्छी गेंदबाजी करे। हाँ एक चीज मैं बताना भूल गया, इस match में ना आपको जोश हेजलवुड भी खेलते नजर आ सकते हैं। किसके? डेविड विली की जगह पे कौन? जोश हेजलवुड खेलते नजर आ सकते हैं। सिराज बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, हर्षल पटेल भी जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे हैं। अगर जोश हेजलवुड आ गए तो इनकी तेज गेंदबाजी माशाअल्लाह बहुत ही ज्यादा जबरदस्त, या हम कह सकते हैं कि खतरनाक ही दिखेगी। किसकी? आरसीबी की जो गेंदबाजी है। बाकी जो इनकी स्पिन गेंदबाजी, कर्ण मिश्रा तो बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन जब से वानिंदु हसरंगा साहब आए, हसरंगा की बात करें तो उतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पा रहे हैं। और मुझे लगता है इस match में ना जिस तरह से लखनऊ का पिच सपोर्ट करता है, स्पिनर्स को सपोर्ट करता है, तो विजय कुमार की जगह पे ना कर्ण मिश्रा भी खेलते नजर आएंगे। अगर कर्ण मिश्रा वानिंदु हसरंगा साथ में खेलेंगे तो मुझे लगता है बहुत अच्छी इनकी गेंदबाजी लाइनअप दिखेगी। तो आरसीबी की गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी लाइनअप बढ़िया दिख रहा है, बस बल्लेबाजी इनकी भी वही है, आंधी अधूरी कहानी सी है। अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स match के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो लखनऊ ने अपने लास्ट के सिक्स match में चार match जीता, बस दो match हारा, यानी जो लखनऊ है वो तो भैया बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा, तभी तो छह में से चार जीता, बस दो हारा। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 191, एक सौ इक्यानबे रनों का, जो कि काफी ज्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें nine point six four, nine point six four जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना, ये थोड़ा सा महंगा होता है, तभी तो लास्ट के सिक्स match में दो match इनको हारना पड़ा, अब चार जीते। वहीं दोस्तों बात करें Royal Challengers Bangalore की, तो अपने लास्ट के सिक्स match में तीन match जीते, तीन match हार गए, मतलब एक जीत रहे हैं एक हार रहे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन एट्टी सेवन, एक सौ सतासी रनों का है, जो कि काफी ज्यादा जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें nine point two three, nine point two three जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना भाई साहब, ये थोड़ा सा महंगा होता है, और वैसे भी एम चिन्नास्वामी में तो महंगा रहता ही है, तभी मतलब एक जीत रहे हैं एक हार रहे हैं। कौन? लखनऊ वाला। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो रिजल्ट में थोड़ा सा जो लखनऊ की टीम है वो आरसीबी से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे भाई साहब मामला बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो लखनऊ की टीम है वो थोड़ा सा बेहतर नजर आ रही है, किससे? आरसीबी से। तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का मैच नंबर 43 है, इसकी तो हमने सारी एनालिसिस कर डाली, आपको लगभग सारी चीजें समझ में भी आ गई होंगी। चलो अब वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, ये जो match है कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत करता हूँ और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ, तो भाई का सपोर्ट जरूर करें। करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और भाई लोग अगर आपको इस match की ना बिल्कुल सटीक जानकारी चाहिए, जैसे कि जो match है कौन सी टीम अपने नाम पे कर सकती है, सिक्का किसके पक्ष में गिर सकता है, या फिर आज के match में कितना स्कोर बन सकता है पांच दस पंद्रह ओवर में, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है The Sport Prince Consultancy. दोस्तों इस ऐप पे ना आप सारी जानकारी ले सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसके अलावा आप ना इनको व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हैं कि भाई साहब बता दो आज के match में क्या होगा, तो आसान भी है। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, ऐप को डाउनलोड करें और आज से ही स्टार्ट हो जाएं। तो भाई लोग अगर हम यहाँ पे वापस match पे आए तो मुझे ना एनालिसिस करने के बाद दोनों टीमें बराबरी पे नजर आ रही हैं, 50 Lucknow Super Giants and 50 Royal Challengers Bangalore. लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है जो match है ना Lucknow Super Giants अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना है? क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction है ना भाई साहब वही मिलेगी कहाँ पे, मेरे Telegram पे। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया है ना वो काफ़ी फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में, क्योंकि आपको पता है आधा आईपीएल तो खत्म हो गया, आधा आईपीएल बचे हैं, बचे हुए आधे आईपीएल में अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, आ, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में या जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले match के prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.